तो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कैपिसेटर के बारे में तो कैपिसेटर काम कैसे करता है ये अपने इन्दा इलेटिकल एनरजी को स्टोर कैसे कर लेता है इन सब के बारे में हम बात करेंगे लेकिन में लिए हमारी जो आज बात होगी वहोगी लेंडेजार कैपसिटर के बारे में तो सबसे पहले तो हम लेंडेजार कैपसिटर बनाते हैं फिर इसके बाद हम इसके पीछे की फिजिक्स को देखेंगे तो चलिए स्टार्ट अब हम केपसिटर की वरकिंग देखेंगे कि आखिर ये बंदा कैसे है काम कैसे करता है इसमें मेटलिक की दो प्लेटे एक दूसरे से पहले कुछ दोरी पर रखुई होती है इसकी एक प्लेट पर हम चार्ज देते हैं और दूसरी प्लेट को हम यहाँ प अच्छा इसके बाद जैसे ही हम यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की वैलू धीरे धीरे इंक्रीज करते जाते हैं बैसे ही यहाँ पर सामने वाली प्लेट पर भी एक इन्डूस चार्ज बन जाता है और दोनों प्लेटों पर जो चार्ज की वैलू होती है यानि कि एमांट के इन्ड़ फील्डवलप ओजाती है और ौर जो कंश्ड़ करता cop बनाने के लिए सबसे पहले में फ्लस्टिक की बोतल चाहिए होगी. इसमें ब restrictive की नार्मल ब्लेट ब्लेट है, और Q- matarحis की यह नमक खाने वाला नमक है और यह पर पही कि पीपे साइबूरत इससे हम static charge produce करेंगे और यह है aluminium foil जो इसकी बहुत ही important है इस aluminium foil को हम इस bottle के ऊपर यहाँ पर रेप कर देंगे इस तरीके से यह हमने बढ़िया से इस में टेप लगा दिया जिससे कि अभी यह aluminium foil इस पर fix हो जाएगी यह हिलेगी नहीं अपनी जगा से यह इस तरीके से यहाँ पर set ओगए अगला काम हमारा यह है इसके उपर का जो gap है इसमें छेट करना इस तरीके के हम पहले से करके रखे हुए इस तरीके छेट करना इसमें ये तार है, इस तार को हम यहाँ पे डाल देंगे, ये तार इतना लंबा हो चाहिए, ये आपके पास तार नहीं है, तो लोहे की कील का भी उच्छ कर सकते हैं, ये तार इतना लंबा हो, कि जब हम इसमें पानी भरेंगे, तो ये अंदर जाकर टाच हो पानी से, ठीक है तो ये हमने तयार कर लिया, अब अगला काम ये हमारा, ये कुछ बायर्स बगएरा है हमारे पास, ये बायर है, इस बायर को हम इस ऐलिमोनियो फॉइल के उपर टैप कर देंगे, ध्यान ने थोगा सा इस्पृट कर ले इस बायर को जिससे कि यहां पर अच्छे से पूरा टच हो जाए, इसको भी टच कर देंगो, और साथ हमें इसको भी यहां पर टच कर देंगो, टैप से हम यहां पर इसको चिपका देंगे, यहां पर इस तरीखे से हमें इसकी टैपिंग कर दी, यह टैप लग गया, देख उसमें से हमने दो वायर लिये, एक वायर ये है, इससे हम कैपिटर को चार्ज करने के बार इस वायर से वह यह जो वायर है यहाँ ग्राउंड में अर्थ हुआ जाके अब इस कैप को इसमें लगाएंगे लगाने से पहले हम इसमें कुछ नमक डाल दिया यह हमने जो सॉल्ट लेया इसमें डाल दें यह नमक हमने इसमें डाल दिया अब अगला काम हमारा यह है कि इसमें हम पानी भर देंगे अब बहुतर गए यह पानी पूरा भर चुका है अब हम इस कैप को इसके उपर लगा दें इस कैप को लगा दिया आप देखेंगे यहां पर पहले से ताल लगा रखा है लोएगा यह अंदर जाके पानी से टच करना है यह टच करना चाहिए यह तो इस तरीके से यहां पर हमारा लेंडेजर कैप्सर बनके तयार हो गया है अब हमारा काम है कि इसको चार्ज करना अब हम PVC pipe की help से इसको चार्ज करेंगे तो इस pipe लिए हम इसको हाथ में इस तरीके से रफ करेंगे यदि आपके पास कपड़ा हो, cotton का या उन का, रेसम का किसी भी तरह का paper हो आप उससे भी कर सकते हैं तो आपको touch नहीं करना है, अब बस उपर से इस तरीके से ले जाए जब यह charge होगा तो उसमें से आवाज आएगी, तो आप उस आवाज को सुन सकते हैं तो हमने यहाँ पर बीच्वार चार्ज कर लिया है, अब हम इसको discharge करेंगे अब हम इसको test करते हैं कि यह charge हुआ की नहीं हुआ है, हम एक हाँ से इसको पकरें और दूसरे हाँ से इसको यहाँ पर touch करें तो यहाँ पर हमें एक छोटा से sock लगा है, यदि आप इस buyer से, buyer को यदि आप यहाँ टच करेंगे तो एक spark मिलेगा तो चलिए हम इसको फिर से charge करते हैं, तो यहाँ पर हम इसको फिर से charge कर लिया है, अब हम इसको इस buyer की help से इसको discharge करते हैं, यह जो बाइर है यह यहाँ पर connect है, तो अब हम इसको touch कराएंगे, यह देखे आपने यहाँ पर एक छोटा सा spark हुआ हो सकता है आपको नहीं दिख अब हम यहाँ पर यह देखेंगे कि लेंडेजा कैसे करता है, यह जैने कि यह charge और discharge कैसे हुआ, आपको जैसे कि पता है कि हमने यहाँ पर PVC पाइप दे रखा था और PVC पाइप के थोरो हमने इसको charge किया था, और PVC पाइप से जो निकलने वाला charge है, वो static charge था, वो negative charge था, और यह negative charge इस कील के थोरो पूरा अंदर चला जाता है, आपको जैसे कि पता है, हमने प्लास्टिक की बोतल रहे रखी थी, और वहाँ पर जो हमने कील की जगा एक लोहे का हमने तार लगा रखा था, उस लोहे के तार से यह negative charge यह पानी के अंदर पूरा चला जाता है, और जो प यह negative charge इस पानी के अंदर पूरे में धीरे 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 जमा होता जाता है, और वहार जो हमने एक एलमोनियम की फॉल लगा रखी थी, वहाँ पर positive charge इखटा होता जाता है, इस परकार से यहाँ पर दो टर्मिनल बन जाते हैं, एक यह negative terminal और एक यह positive terminal, तो जब हम इसको discharge करते हैं, तो फिर यहाँ का positive charge और यहाँ का negative charge एक दूसरे के से मिलकर एक spark के देता है, और यह अपनी energy को release कर देता है, तो इस परकार से यह landage our character काम करता है, तो इस तरह से आप landage our character को आपने घर पर भी बना सकते हैं, बस थोड़ा सा carefully से charge करें, क्योंकि ज़्यादा चार थ् natuurlijk मुड़ादया क्रते हैं, क्या हक्यों प्यूचे क्रते हैं, क desaf sixt करें लोग्याद का तूस्ठान्षा रbbe हैं, तो भी आतो ऑ कर भी जए देता हैं, डिए Comics o मुड़ारे था रत्यादा में ज़्यादा यह तू तो तूसां मुड़ारे झारे से वे deg2 थाना टूसरे हैं,